दोस्तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ स्रिप 10 मिनीट में 10 रुपया की दूद से 1 किलो दही बनाने की रेसिपी कर्मी पढ़ते ही मेरी डॉटर को है ना दही बहुत पसंद है और वो हमेसा जीद करती रहती है ममा दही बनाऊना तो मेरे पास दूद नहीं था तो आज मैंने स्रिप 10 रुपया की दूद से पूरी 1 किलो दही बनाई रेसिपी बहुत ही मजेदार होने वाला है वीडियो को लाश तक पूरा देखिए एक भी स्टेप अगर स्किप करेंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी जो है पानी ले लिया है अब यह पानी को क्या करना है इसी कटोरी से हम सारी चीज को नापेंगे तो जो जो मैं वीडियो में आपको बारी की से समझा रही हूँ वो स्टेप को आप फॉलो कीजिएगा अब यहाँ पर हमने 10 रुपय वाला मिल्क पाउडर की पैकेट भी ले लिया है अब यहाँ पर हम पानी को गरम कर लेंगे तो गैस की फ्लेम को मिडियम पर रखा है और पानी को उतना तक हम गरम करेंगे जैसे हम इसमें हाथ लगा सकते हैं तो गुन-गुना गरम जो है पा के साथ मिला लेंगे तो इस तरह से हम मिला लेंगे इसमें कोई भी गुटली नहीं रहना चाहिए अच्छे से milk powder को खोल लेना है इस बात की ध्यान रखे तो ये दिखिए मैंने गोल के तियार कर लिया है ये देखिए अब हम इसको side में करते हैं चलते हैं next process में तो यहाँ पर हमने 3 कटोरी दही की हिसाब से एक एक कटोरी की हिसाब से हमने 2 टेबल स्पून जो है सक्कर लिया है तो टोटल जो है 3 कटोरी की दही की हिसाब से 6 टेबल स्पून जो है हमने सक्कर डाला है कड़ाई में तो कड़ाई को अच्छे से पहले गरम कर लेना है और फिर उसके बाद फ्लेम को रखना है एकदम से लो पर और इसमें हमें सक्कर को डाल देनी है लो फ्लेम पर सक्कर को डाल के इसको केरमिल बनाना है और low flame पर अगर आप नहीं करते हैं तो क्या होगा सक्कर जो है वो जल जाएगा और एक बहुती bad smell आएगा तो दही जो है हमारा tasty बिलकुल भी नहीं लगेगा तो इस बात की ध्यान रखिए तो आप देख सकते हैं टाइम भी लग रहा है तो ये प्रोसेस को करने में लगभग 5-6 मिनिट तक लग जाता है तो एक दम से सबसे पहले कढ़ाई को आपको अच्छे से गरम कर लेना है उसके बाद flame को low कर देना है फिर इसमें सक्कर डालिएगा तो अभी जो है चीनी मेल्ट होना शुरू हो गया है आप देख सकते हैं जैसे चीनी मेल्ट होना शुरू होगा तो इसमें कलर आना भी शुरू हो जाएगा बार बार में बोल रही हूँ ध्यान रखिए कि flame को आपको medium या तो hyper करके ये process को नहीं करना है धीमी आज पर रखके ही ये process को कीजिए तो देखिए यहाँ पर चीनी जो है पूरी तरह से melt हो चुका है और अच्छे से एक color भी आ चुका है तो अब हम क्या करेंगे जो कटोरी से हमने सारे चीज को नापने की बात किया था उसी कटोरी से दो कटोरी जो है इसमें पानी डालेंगे पानी जो है normal room temperature का ही पानी हमने इस्तेमाल किया है तो जैसे आप पानी डालिएगा ना तो इसमें क्या होगा नीचे जो केरमिल हमने बनाया था वो एकदम से कड़ाई की उपर चिपक जाएगा तो इसमें डरने की कोई जरूरत नहीं है इसको लगातर आप चलाते रहिए और चलाते चलाते एक टाइम के बाद आप देखेंगे कि चीनी की साथ ये जो पानी है ये mix हो जाएगा और इसमें बहुत अच्छा एक कलर एड़ हो जाएगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आप जैसे ही ये चीनी की साथ पानी जो है melt हो जाएगा तो हम क्या करेंगे इसको एक बार उबाल लेंगे हाई फ्लेम पर तो अभी यहाँ पर धिमियाच रखने की जरुरत नहीं है तो जैसे ही एक उबाल आ जाएगा तो हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसको ना ठंडा होने के लिए हम छोड़ देंगे अब हम चलते हैं थर्ड प्रोसेस में तो यहाँ पर इस तरह से एक बरतन ले लेनी है और एक ग्लस के जैसे हम पानी डाल देंगे और जब तक हम पूरे प्रोसेस को करेंगे तब तक गैस की फ्लेम को हम एकदम लो पर रखेंगे और इसको गरम होने के लिए छोड़ देंगे तो यहाँ पर केरमल की जो पानी है वो भी हमारे ठंडा हो चुका है बट बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करनी है जैसे थोड़ा सा हम इसमें हाथ लगा सकते टच कर सकते उतना तक हमने किया है आप देख सकते हैं इसमें कलर बहुत ही अच्छा आया है मैं थोड़ा सा आपको टच करके भी दिखाती हूँ तो ये देखिए मैं उंगली रखा है तो ये बहुत ज़्यादा गरम अभी नहीं है अब ये जो milk powder को हमने पानी की साथ mix करके रखा था इसको हम क्या करेंगे इसको हम इस केरामेल बला जो पानी है इसमें हम डाल देंगे और ये दोनों को एक साथ हम mix कर लेंगे तो ये देखिए पूरी प्रोसेस को follow कीजिए नहीं तो आपकी दही अच्छी नहीं बनेगी अब इसमें थोड़ी से flavor के लिए हमने इलाइची powder डाल दिया है इससे दुकान की जैसे दही जैसे बनती है ना एक बहुत अच्छी flavor होती है बैसे ही बनेगी अब हम क्या करते है इसको side करते है और 3 टेबल स्पून जो है इसमें हमने corn flour लिया है तो 3 टेबल स्पून ही हमने corn flour लिया है क्योंकि हमें 3 कटोरी जो है दही बनानी है तो तीन कटोरी के लिए हमने तीन टेबल स्पून कॉर्ण फ्लावर के साथ तीन से चार टेबल स्पून जो है पानी डाला है पानी जो है वो रूम टेंपरेचर वाला पानी हमने लिया है तो इसको अच्छे से हम घोल लेंगे इस तरह से और अच्छे से घोलने के बाद हम अगला प्रोसेस क्या करेंगे ये जो हमने अभी मिस्टरन टेयार किया है इसको हम इसमें डाल देंगे और इसको डालने के बाद अच्छे से इसको कटोडी को धोवी लेंगे और इसी से हम अच्छे से spoon की मदश से इस तरह से घोल लेंगे अब अगला step जो है बहुती ज़्यादा important है तो इसको ध्यान से देखिएगा क्या करना है क्योंकि इसमें हमने कोई भी दूद का इस्तेमाल नहीं किया है तो इसलिए ये process को ध्यान से देखिएगा तो अभी दही बनाना है तो हमें दही लेना है तो ये जो दही है ये खटा वाला दही है तो दही को हमने 3-4 टेबल स्पून जो है इसमें मिला दिया है अब यहाँ पर बहुत अच्छे से ये मिस्रन को घोलना है इसमें बिल्कुल भी lumps नहीं होना चाहिए क्योंकि कई बार होता है जब दूद के साथ हम दही को घोलते है तो दही जो है अच्छे से mix नहीं होती है और वो तैरने लगता है तो यहाँ पर hand blend से मैंने इस तरह से अच्छे से mix कर लिया है तो इसी तरह आपको भी करना है तो यह देखिए बहुत अच्छे से mix जितना ज़ादा आप इसको अच्छे से mix करेंगे उतना ही ज़ादा दही आपकी बनेगी तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी consistency कैसे मैंने बनाई है आप तीन सेम कटोरी हमने यहाँ पर लिया है तीन कटोरी में हम यह जो mistran को बनाया है इसको हम इसमें डाल देंगे Friends एक छोटी सी request है अगर मेरी recipe से आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगती है वीडियो देखना पसंद आती है तो प्लीज वीडियो को एक like और friend circle में share कीजिएगा चैनल पर new है तो प्लीज मुझे support करने के लिए चैनल को subscribe जरूर से जरूर कर लीजिएगा तो यहाँ पर तीन कटोरी में मैंने इसमें डाल दिया है अब हम क्या करेंगे यह पानी भी तब तक हमारा गरम हो चुकी है आप वो कटोरी को एक एक करके इसमें set कर देंगे और जैसे मैंने आपको बताया था कि स्तिर्फ 10 मिनिट में हम इसको बनाएंगे तो यह जो प्रोसेस है अभी हम धीमी आज पर 10 मिनिट इसको इस तरह से दही को जमा लेंगे तो यहाँ पर ध्यान रखने बाली बात है यह जो हम cover करेंगे तो इसकी जो hole दिख रहा है इसको बंद नहीं होने देना है अगर अंदर की steam इससे भी निकल नहीं रहा है तो cover को थोड़ा सा side करके रखना है अभी 10 मिनिट हो चुका है आपको दिखा रही हो उपर थोड़ी थोड़ी पानी जो है हमारा दिख रहा है तो अभी फिर से हम 3-4 मिनिट के जैसे इसको cover कर देंगे चार मिनिट के बाद आप देखेंगे यह दही पुरा set हो जाएगा तो फिर हमने इसको ठंडा करके freeze में आधा घंटा के लिए जमा लिया है तो यह ठंडी ठंडी दही जो है हमारा बन के तेयार हो गया है एक-एक कटोडी में धाई 100 ग्राम दही है तो उसकी हिसाब से देखा जाए तो यह 75 ग्राम दही हमने बनाया है मेरे बरतन में तीन का ही नाप था आप चाहे तो चार कटोरी बना सकते हैं किसी भी पसंद आई तो वीडियो को लाइक, शेर और चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिएगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार